मंगल ग्रह। आइए दोस्तों जानते हैं कि मंगल प्लैनेट के हमारी लाइफ में क्या रोल प्ले होता है। मंगल ग्रह हमारी हेल्थ को रिप्रेजेंट करता है, मसल्स को, हमारे ब्लड को, लीवर को, हमारे जितने भी कॉन्टैक्ट्स हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारी मेहनत है, हमारे घर की खुशी और गमी मंगल से देखी जाती है। हमारा कोई भी बंद गली का घर हो या टी पॉइंट का घर हो, उसमें मंगल का बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। हमारे घर की एंट्रेंस मंगल की होती है, हमारे घर का किचन मंगल का होता है, लाल रंग मंगल का होता है, मूंगा यानी कोरल जो स्टोन है वो भी मंगल ग्रह से होता है। हमारे जितने भी रिलेटिव्स हैं, हमारा जो मुंह है यानी जिससे हम खाते पीते हैं, हमारे लिप्स हैं वो मंगल से देखे जाते हैं। हमारा सारा खाना पीना या फूड इंडस्ट्री सब मंगल से है। और उसके साथ साथ जो हलवाई है या जो भट्ठी के कारोबार हैं या फैक्ट्रियों में जो भट्ठी जलती है वो सब मंगल ग्रह के अधीन आते हैं। अब हम जानते हैं कि मंगल ग्रह के हमारी अलग अलग चीजों पर क्या इफेक्ट्स होते हैं, कैसे मंगल इन सब चीजों को रिप्रेजेंट करता है और इन सब चीजों को ठीक रखने के उपाय क्या हैं। दोस्तों हमारी हेल्थ जो है या हमारे जितने मसल्स हैं बॉडी में सब मंगल ग्रह के अधीन आते हैं। जब हमारी कुंडली में मंगल जो है वो दो तरह से होता है, मंगल नेक और मंगल बद। मंगल ग्रह जो नेक अवस्था में होता है वो केतु के अकॉर्डिंगली चलता है और जब मंगल बद होता है तो वो राहु के अकॉर्डिंगली चलता है। दोस्तों मंगल हर कुंडली में नेक और बद दोनों तरह का होता है। मंगल जब हम दिलेरी करते हैं, जब हमारी कॉन्फिडेंस लेवल बहुत स्ट्रांग होता है, हम दिलेरी से कहीं पर भी कोई काम करते हैं तो वहां पर मंगल जो है वो नेक गिना जाता है, क्योंकि मंगल नेक फौजी है जो किसी से डरता नहीं। और मंगल बद डरपोक है, यानी जहां पर हमारा कॉन्फिडेंस लैक कर जाता है, हमारा कॉन्फिडेंस लूज हो जाता है, हम डर जाते हैं, तो वो जो हमारी लाइफ का फेज है वो मंगल बद से देखा जाता है। मंगल बद जो है वो देखने में डरावना हो सकता है या बोलचाल में डरावना डरा सकता है, लेकिन वो अंदर से खुद डरा हुआ होता है। दोस्तों जब हमारी मसल्स में कमजोरी आनी शुरू हो जाए, क्रैम्प्स पड़ने शुरू हो जाएं, हमारी हेल्थ डाउन आनी शुरू हो जाए, हमारी स्ट्रेंथ में कमी आ जाए, हमारी बॉडी में कमजोरी महसूस होनी शुरू हो जाए, तो समझिए कि आपकी कुंडली में मंगल कमजोर पड़ना शुरू हो गया है। तो उन सब चीजों को यानी हेल्थ को कवर करने के लिए क्या उपाय कर सकते हैं? सबसे पहले ऐसे केस में तीन धातु का छल्ला पहनाया जाता है। तीन धातु का छल्ला जिसमें सोना, चांदी और तांबा, तीन अलग अलग मेटल्स की रिंग बना करके उनको मेल्ट नहीं करना, तीनों अलग अलग मेटल्स अलग से हमारी बॉडी पर टच होने चाहिए, तो वो तीन धातु का छल्ला हमें बेनिफिशियल रिजल्ट देने शुरू करता है। हमारे जो बॉडी की हेल्थ है वो सुधरनी शुरू होती है। हमारे इस मंगल को हेल्थ के प्रोस्पेक्ट से ठीक करने के लिए एक और उपाय है, वो होता है बड़ के पेड़ से, यानी बैनियन ट्री से। बैनियन ट्री पर हमने दूध में ब्राउन शुगर मिक्स करके, जो देसी खांड है, ब्राउन शुगर है, उसको हमने दूध में मिक्स करना है। ब्राउन शुगर भी मंगल के अकॉर्डिंगली चलती है, देसी खांड जिसे बोलते हैं, उसको दूध में मिक्स करके बड़ के पेड़ पर चढ़ाया जाता है। और जब वो दूध तने से नीचे गिर जाए तो उस दूध से जो मिट्टी गीली हो जाएगी, उस गीली मिट्टी को थोड़ा मिक्स करके तिलक करना तैंतालीस डेज रेगुलर हमारी हेल्थ को बढ़िया करता है, हमारी जो फिजिकल स्ट्रेंथ है उसमें बढ़ोतरी करता है। और मंगल जो है वो शुक्र से संबंधित अपने रिजल्ट्स भी देता है, यानी कि हमारी जो सेक्सुअल पावर है, हमारे हार्मोन्स हैं, हमारे टेस्टोस्टेरोन लेवल्स हैं, उनको भी प्रमोट करता है। इसलिए इन दोनों उपायों से आपकी हेल्थ में सुधार आता है। उसके बाद हमारा मंगल जो है वो हमारे लीवर से कनेक्टेड है, क्योंकि लीवर बॉडी में खून को बनाता है। ब्लड भी मंगल से है और लीवर भी मंगल से है। दोस्तों लीवर के रिगार्डिंग जो तीन धातु का छल्ला है वो तो बहुत अच्छे रिजल्ट देगा ही देगा, लेकिन लीवर को स्पेशली ठीक करने के लिए आपको अपनी कलाई पर सोने का या फिर चांदी का कड़ा पहनकर रखना चाहिए। चांदी का कड़ा जो आपने पहनना है अपने लीवर को स्पेशली ठीक करने के लिए या ठीक रखने के लिए, वो एक ही चांदी के कड़े में तीन तांबे के कील लगवाने हैं, एक सोने का कील लगवाना है, आर पार ठोकने हैं कील, वो कोई भी सुनार आसानी से बना देगा। यानी चांदी का ढलाई का कड़ा कास्टिंग का, उसमें तीन छेद करके उसमें तीन तांबे के कील और एक छेद करके उसमें सोने का कील ठुकवा करके उस चांदी के कड़े को धारण करके रखिए। उससे आपका लीवर ठीक रहेगा, उसमें प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी और भगवान ना करे अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो भी सुधरेगी। मंगल हमारे कॉन्टेक्ट्स हैं, तो जब हमारी कुंडली में नेक और बद दोनों तरह का मंगल है, जैसे कि मैंने बताया था कि हर कुंडली में नेक और बद दोनों प्रोपोर्शंस होते हैं, तो ऐसे में कॉन्टेक्ट्स के थ्रू हमारा बेनिफिट कैसे होगा। देखिए मंगल नेक, जैसे मैंने बोला था दिलेर है, वो गुस्से वाला है। मंगल नेक बहुत ब्लंट होता है, सीधा सीधा मुंह पे बात बोल देने वाला और बिल्कुल सच बोलने वाला इंसान होता है। उन लोगों को कई बार कॉन्टैक्ट्स उनके लूज हो जाते हैं, क्योंकि कई बार बहुत सारे लोगों को असल में सच सुनना बर्दाश्त नहीं हो पाता। लेकिन जो मंगल बद है वो मुंह पे मीठा बोल के अपने काम निकलवा देते हैं। और मंगल बद शनि का दोस्त होता है। शनि क्या है? हमारा बिजनेस। तो मंगल बद की एनर्जी हमारे कॉन्टैक्ट्स को रेज करने में बेनिफिशियल होती है, यानी कि ऐसे लोग मीठा बोल बोल के अपने कॉन्टैक्ट्स गेन करके अपने बिजनेस को बहुत बड़े लेवल्स पे ले जाते हैं। इसी तरह से मंगल बद का फायदा भी मिलता है। तो अपने कॉन्टैक्ट्स को रेज करने के लिए, मंगल बद को बेनिफिशियल रखने के लिए हमें क्या करना है? मंगल बद से बेनिफिट अपने कारोबार के रिगार्डिंग लेने के लिए, कॉन्टैक्ट्स को बढ़ाने के लिए आपको क्या करना होता है, सिंपली जौ थोड़े से लेने हैं, जिसे बारले भी कहा जाता है। जौ लीजिए, उनको दूध से धोकर के या तो बहते हुए पानी में जल प्रवाह कर दीजिए। अगर जल प्रवाह करने की ऑप्शन नहीं है तो थोड़े से जौ लीजिए, आधा किलो एक किलो ले सकते हैं। उनको मंगलवार वाले दिन गौमूत्र से धो लीजिए, गौमूत्र से धो के धूप में सुखाइए। उसको लाल रंग के कपड़े में टाइटली बांधकर अपने घर के अंदर संदूक के नीचे या किसी भी हैवी वेट के नीचे अंधेरी जगह पे रखिए। उससे आपके कॉन्टेक्ट्स बहुत ज्यादा बढ़ने शुरू हो जाएंगे, आपकी हेल्थ भी सुधरेगी और कोई प्रॉब्लम्स भी जनरेट नहीं होंगी। कॉन्टेक्ट्स बढ़ेंगे, ऑब्वियसली आपका बिजनेस भी बढ़ेगा। मंगल हमारी मेहनत का कारक है, इसलिए जिन लोगों को अपना बिजनेस बढ़ाना है, हेल्थ सुधारनी है, कॉन्टेक्ट्स रेज करने हैं, उनको जिम जाना चाहिए। जिम यानी कि फिजिकल एफर्ट्स, फिजिकल वर्कआउट करना चाहिए। उससे क्या होगा, जिम जाने से, जिम जो है वो मंगल और शनि दोनों की ज्वाइंट आइटम है। जिन लोगों की कुंडली में मंगल शनि एक साथ होते हैं या मंगल शनि का दृष्टि संबंध होता है, उनके घर के आसपास कोई ना कोई अखाड़ा या जिम या कोई भी फिजिकल वर्कआउट करने का कोई ना कोई सेंटर आपके घर के आसपास कोई ना कोई जरूर मिल जाएगा। तो जिम ज्वाइन कर लेने से आपका जो मंगल है वो और ज्यादा प्रमोट होता है। मंगल हमारे घर की खुशी और गमी दोनों का कारक होता है। जो खुशियां हैं वो मंगल नेक से हैं, जो गमी है वो मंगल बद से है। इसलिए आपके घर में खुशियां बढ़ती रहें और गमी ना आए, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए कि अपने घर में मिट्टी के तवे पर गुड़ वाली मीठी रोटियां पकाकर उसको गरीबों में या कुत्तों में बांट देना चाहिए। महीने में एक बार किसी भी मंगलवार को आठ दस रोटियां। असल में ये उपाय ऐसे होता था कि तंदूर में गुड़ वाली मीठी रोटियां लगवाते थे, लेकिन उसको लोहे की रॉड टच ना करे।
लेकिन तंदूर में मीठी रोटियां लगवाना आज की डेट में पॉसिबल नहीं हो पा रहा, लोग लगाते नहीं है, बनवाते नहीं है। उससे भी पहले जो कॉन्सेप्ट था वो होता था कि जमीन पर आग जलाई जाए, जब वो जमीन बहुत ज्यादा तप जाए तो उस जमीन पर गुड़ वाली मीठी रोटी सेकी जाती थी। लेकिन आज की डेट में पॉसिबल ना होने की वजह से एक ही ऑप्शन है कि मिट्टी के तवे पर गुड़ वाली रोटियां पकाइए, उसको लोहे का चिमटा या रॉड टच ना हो, वो रोटियां गरीबों में या कुत्तों में बंटवाएं एटलीस्ट महीने में एक बार, और दस से पंद्रह रोटियां कम से कम होनी चाहिए। इससे आपके घर में खुशियां बढ़ती हैं, गमी नहीं आती, ब्लड रिलेटेड मेजर डिजीजेज नहीं होती और ग्रोथ बनी रहती है। और जब भी खुशी का मौका हो, जब भी आपने घर में कोई सेलिब्रेशन करनी है या कोई रिश्तेदारों का कोई गेट टुगेदर करना है, कोई बड़ा कोई शादी है या कोई बड़ा इवेंट है खुशी का, तो उस वक्त मिठाई के साथ साथ नमकीन जरूर बांटें। जब भी आपने रिश्तेदारों में आपने मिठाई बांटनी है तो उसमें नमकीन का पैकेट जरूर रखें ताकि आपकी खुशी को नजर ना लगे। तीसरी चीज, अब आगे क्या है कि जितना भी बंद गली के मकान होते हैं, यानी कि कोई ऐसा घर जिसके आगे गली बंद हो जाए या रोड ब्लॉक हो जाए या फिर कोई टी पॉइंट पे बिल्कुल घर हो, तो वो घर प्रॉपर मंगल बद के घर गिने जाते हैं। ऐसे घरों में बरकत नहीं रहती, खून की प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, कला कलेश बहुत ज्यादा बढ़ता है, कुल वृद्धि में दिक्कत आती है, बेटा होने में दिक्कत आती है, या फिर घर में वैसे ही लड़ाई झगड़े, मनमुटाव, कोल्ड वॉर्स, आपस में ना बनना, इस तरह की चीजें होती रहती हैं। ऐसे घरों को सबसे पहले तो अवॉइड किया जाए, साउथ फेसिंग के घर को अवॉइड किया जाए। और अगर ऐसा ऑलरेडी घर है और आप उस घर को बदलने की स्थिति में नहीं है तो आपको क्या चाहिए कि सबसे पहले उस घर की जो मेन एंट्रेंस है, जो घर की दहलीज है, उसके नीचे चांदी की तार डाल दीजिए। और उसके साथ साथ अंदर की तरफ से जब आप बाहर को निकलते हैं तो अंदर की तरफ से जो घर की मेन एंट्रेंस है वहां पर लोहे के कील आधे आधे ठोक दीजिए। यानी अगर डेढ़ इंच का कील है तो आधा इंच के आसपास कील चार जगह चारों कॉर्नर्स में मेन एंट्रेंस पर वो चार कील ठोक दीजिए, ताकि मंगल बद को शनि की सपोर्ट मिल जाए और आपको कोई क्रॉनिकल डिजीजेस तंग ना करें। उसके बाद आपका जो किचन है वो भी मंगल का होता है, तो किचन को हमेशा साफ सुथरा रखें। जब भी आपने रात को किचन ऑफ करना है, उसमें गैस लास्ट टाइम ऑफ कर देनी है, तो उस वक्त आपके घर के किचन में कभी भी जूठे बर्तन ना हो, गंदगी ना हो, बुरी स्मेल ना आए। आप अपने किचन को जितना साफ सुथरा रखेंगी उतना ज्यादा आपका मंगल बेनिफिशियल हो जाएगा, प्रमोट होगा और आपके लिए उतना ज्यादा फ्रूटफुल साबित होगा। लाल रंग मंगल का रंग होता है, लेकिन खूनी लाल रंग जो है वो मंगल बद का होता है। इसलिए जब भी आपने लाल रंग पहनना है या फिर पैरों में तो लाल रंग पहनना ही नहीं चाहिए, लाल रंग के जूते नहीं पहनने चाहिए।
और लाल रंग को हमेशा सिर पर या माथे पर सजा के रखें। मंगल को बेनिफिशियल बनाने के लिए माथे पर लाल रंग का तिलक जरूर किया करें। जिन लोगों का मंगल कुंडली में बहुत बेनिफिशियल है, अच्छा है, उन लोगों को कोरल की अंगूठी पहननी चाहिए। कोरल स्टोन जो है वो हमेशा तांबे में या सोने में पहना जाता है, चांदी में मूंगे रतन को नहीं धारण करना चाहिए। हमारे जितने रिलेटिव्स हैं वो भी मंगल हैं, कॉन्टेक्ट्स मंगल हैं, इसलिए उनसे कभी भी मन मुटाव ना रखें, उनके साथ कोई रंजिश का भाव ना रखें। हमारे लिप्स मंगल नेक और बद के होते हैं। अपर लिप मंगल नेक है, लोअर लिप मंगल बद है। इसलिए जब आपके होंठ फटने शुरू हो जाएं, उनमें प्रॉब्लम्स आनी शुरू हो जाएं, तो अपने मंगल के उपाय जरूर करें और अपने खान पीन को कंट्रोल रखें, क्योंकि हमेशा कभी भी जूठ नहीं छोड़नी चाहिए। किसी का जूठा भोजन नहीं खाना चाहिए। किसी का भी जूठा खाने से आप अपने मंगल को कमजोर और खराब कर लेते हैं। जब आप कुछ जूठा छोड़ देते हैं तो आप अपने मंगल को बहुत ज्यादा कमजोर कर देते हैं। जूठा भोजन छोड़ना खराब मंगल होने की निशानी होती है। और कभी भी आप किसी भी ऐसी जगह पर घर ना बनाएं जहां पर भट्ठी के काम होते हों या कोई ऐसा प्लॉट ना हो जहां पर जमीन जली हुई हो, क्योंकि जली हुई जमीन मंगल बद की होती है। और कभी भी शमशान घाट के आसपास, यानी कि जिस घर के छत से शमशान घाट या कब्रिस्तान नजर आता हो, उस जगह पर घर नहीं लेना चाहिए। जब भी आप शमशान घर घाट के आसपास कहीं घर ले लेते हैं तो समझिए कि आपका मंगल बहुत ज्यादा खराब हो रहा है। तो ये कुछ ऐसे प्रिकॉशंस और remedy हैं जो मंगल को शुभ रखने के लिए, अच्छा रखने के लिए जरूरी हैं, जो मैंने आपसे शेयर किए हैं। बाकी जिन लोगों को अपनी कुंडली दिखानी है मेरे नंबर पे कांटेक्ट करें और इस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक शेयर करें ताकि लोग अपने मंगल को अच्छा रख सकें। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबके प्यार के लिए और आप सबके जो वीडियोस आप मेरे शेयर करते हैं, इतना प्यार देते हैं, उन सब चीज़ों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियोस ऐसे ही सुनते रहिए, लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर करते रहिए। बेल आइकन जरूर प्रेस करके रखिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस आते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो सुनने के लिए। Thank you very much.